तुमाटर का भरताब कह सकते हैं तुमाटर की चटनी बनाने के लिए आपको चाहिए दो बड़े साइज के या तीम बड़े साइज के टमाटर और आपको उनको ब्यास के स्टॉफ पे रखके बढ़न करना है तुमाटर सेखने के बाद आपको गारलेक यानि की लहसुन चौप कर लेना है और मिर्च को भी चौप करके रखना है जो तुमाटर आपने सेख लिया था अब आपको उसका एक भरता बनाना है या आप उसको मैश करना है आप उसे एक बाउल में लेके अच्छे से माश कर लीजिए आपको लेना है एक कढ़ाई उसमे थोड़ा सा तेल डाल कर दरम उने रखना है फिर आपको डालना है जीरा जब वो अवास करने लगे तो आपको गैस लिंग दीमा करना है जीरे के हो जाने के बाद आपको चॉप कियो इन लेसुन और मिर्च कढ़ाई में डाल देने है और जब इसका रंग बदलने लगे तो आपको गैस लीमा करना है लेसुन और मिर्स का सुनहरा हो जाने के बाद आपको टमाटर जो की आपने मैश किये थे वो कड़ाई में डाल देना है टमाटर डालने के बाद आपको दो या तीन मिनिट के लिए इसको ढग दीना है और इसको रेस्ट होने रखना है तेज आज पे आप इसको पका सकते हैं लीजिये हो गई है आपकी टोमाटू की चटनी तयार और अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिए तैंक यू